ये है GMD News and Network और आप देख रहे हैं ITV इंदुस्तान ई ये है क्वाइब रहे हैं कि ट्डeton मैं है झाल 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 तरह थीन चार दिन तक तो हमारी बुए बात या कौन कुछ ने हुआ लेकिन जब बच्चे का पता सदा की दिली है आगिया तो हम बूत खुसी होई लेकि तीन चार दिन तक परेसा नहीं उठाइए ना खाना भाना ना कुछ बच्चे पर घाना हुग। लग रहा है लेकिन हमें जो पच्चे हुआ या जो हुआ लड़ाई हो रही है उसका भी पापी दुख हो रहा है कल भी एक बेटी हमारी आई थी धहरेवी उसी के दुवारा मुझे अब है के विशे में पता लगा था कि ये भी फ्रेंसल होते हैं तो कली बात होगे थी कि इनके घराना है तो आज हुन सब अपने टीम के साथ पूरी भार्टियंता पार्टी की टीम हमारे साथ है और हर घर जाकर हम उनके परिवार को सैकोशल आने की बढ़ाई दे रहे हैं और उनको मिठाई कि लाकर उनका स्वागत कर रहे हैं बहुत हैं अच्छी बात है कि भारत के प्रधान मंतरी मानि मोदी जी के प्रयास से ही यह काम हो पाया है कि आज पूरे विश्व लिश्मे मानिये मोदी जी ने भारत का एक ऐसा पर्चम लहरा दिया है जो आज तक अभी बनीन जो बच्चे आया है युक्रेयन से लोटके हर बच्चा यह कह रहा है कि उस जंडे की वज़े से भारत के भारत बच्चे नहीं बलके विदेशों के बच्चे भी अपने भारती जंडे को लगा कर और वहां से निकलने का प्रयास कर रहे हैं और हमारे जिने भी बच्चे हैं, लगवग लवगव सभी बच्चे से हरब भारत लोट चुके हैं जान लिसा कालकुलेशन नहीं लगवगा है कि यह नहीं पता या कितने बच्चे हुआ गए थे लेकिन जितना मुझे अपने संपर से पता लग रहा है कि जो बच्चे आए हैं हमारे ग्रामेड शित्र से भी और नगर शित्र से भी तो हम लोग प्रयास करें कि उनके घरकर जाकर उनके सैको से लाने की बढ़ाई और उनके स्वागत में जाए तो लगवक चबविस की सुबा हम वह से चलेते हैं रोमैनिया बॉर्डर की तरफ फिर घंडो लाइन वगर में लगने के बाद बहुत मुश्किलों के बाद पिर रोमैनिया के बॉर्डर से निकले हुआ महाँ पर एरबोड के पास पहुचे और रोमैनिया फैमिली के साथ पिर वहां से एक दो दिन बाद एरबोड के निकले हुआ पर सारी मदर सरकार के दोवारे उनोंने अमबसी से बात करी रोमैनिया अमबसी इकली अर रशीन से भी कि हम लोगों के से से निकाला जाये और फिर रहां पर उनोंने प्लेंस अबलेबल कराई इंपैक से शेवेंट और लग स्टॉप पे थे बशेल कई ते लगभा garlic है ते बुद में मिवाण है कि कि मिवार दूसरे पता हूँ और मेरी की पड़ाई बाकी है और मेरा भी 6 साल का वहां पर खोर्स है, मेरे भी 4 साल की पड़ाई वापस है, हमने बंबारी को देखते हुए अपने बतन वापस लोटने का फैसला किया और थोड़ी बहुत मुस्किलों का सामना कड़ते हुए हम अपने बतन इंडिया अभी आ चुके हैं और बंबारी तो वहां करके हम अपने घर पोच चुके हैं, सर दिक्कत है तो हमें बहुत होई हैं पर यह उसका हम शुक्र गुराज बुजा है कि हमें फ्लाइटे हमाने फिरी कर दे गई रतान टाटा जी की वज़ा से, क्योंकि उन्होंने ट्वीट किया कि हम बच्चों इले फ्लाइटे फिरी कर और हमें 15-20 किलो मिटर पैदर चलना पड़ा और उसके बच्चों के पहलों में च्छाले फड़ चुके थे चूते उते सब टूट चुके ते किसके पास खाना था यसके बाद नहीं था वहां पे बोडर के पास जाने के बाद हमें दो तिन दिन का वहां पे बिना खाय पी हुजाना पड़ा बहुत ठंड में जो मायनेस की तड़कती ठंड है और बहुत ठंड है किसके बाद चादर कंबल कुछ नहीं था बच्चे अपने खाने पीने का प्रोग्राम भी आपस से मां उनके कर रहे थे आपस घरों से कुछ लोग मदद के लिए आ रहे थे पर सरकार ने रुमेनिया बोडर से पहले कुछ नहीं किया पर रुमेनिया बोडर के बात की जो एमबैसी थी उन्होंने बहां की रुमेनिया सरकार ने हमारे लिए बहुत कुछ किया बहां पर हमारे परीवार वाले बहुत हुछ है हमारी ममी बापा भाई सब कुछ है यहां पर और ज